नमस्कार, जोहार, मैं याचना जायसवाल, आप देख रहे हैं news jharkhand. चलिए जानते हैं सुबह से लेकर शाम तक की झारखंड की तमाम बड़ी खबरों को। बिहार के बाद अब झारखंड में भी गिरा पुल, गिरिडीह के अर्गा नदी पर बना ब्रिज ध्वस्त। बिहार के बाद अब झारखंड में भी पुल गिरने की घटना सामने आई है। मामला गिरिडीह के देवरी थाना क्षेत्र का है। फतेहपुर भेलवा घाटी सड़क के डुमरी टोला व कारी पहरी गांव के बीच बना अर्गा नदी का पुल मानसून की पहली बारिश में ही नहीं झेल पाया और गिर गया। शनिवार की शाम से जोरदार बारिश हो रही थी, इस कारण नदी का जलस्तर बढ़ गया था। नदी की तेज धारा में निर्माणाधीन पुल का गटर टूटकर गिर गया। इसके अलावा एक पाया भी टेढ़ा हो गया है। स्थानीय ग्रामीणों से मिली जानकारी के अनुसार तेज बारिश के दौरान रात तकरीबन आठ बजे पाया टेढ़ा हो गया था। इस बीच तेज आवाज के साथ निर्माणाधीन पुल का गटर टूटकर नदी में गिर गया। आवाज इतनी तेज थी कि आसपास के घरों में रहने वाले लोग डर गए। जानकारी के मुताबिक पथ निर्माण विभाग पथ प्रमंडल गिरिडीह के द्वारा इस पुल का निर्माण साढ़े पाँच करोड़ की लागत से हुआ था। पुल के काम की जिम्मेदारी एजेंसी ओम नमः शिवाय कंस्ट्रक्शन को मिला था। कुछ साल पहले इसी तरह रांची के बुंडू ब्लॉक में स्थित कांची नदी पर बना पुल ढह गया था, जिससे दर्जनों गांव का संपर्क टूट गया था। इस पुल का निर्माण भी लगभग 10 करोड़ की लागत से किया गया था। मामला जब तूल पकड़ा तो सरकार ने जिम्मेवार इंजीनियरों पर कार्रवाई करने की बात कही थी। उच्च स्तरीय जांच कमेटी ने पाया था कि पुल के निर्माण में घटिया सामग्री का इस्तेमाल किया गया था। इस पुल का निर्माण मुख्यमंत्री ग्राम सेतु योजना के तहत किया गया था। राज्य के स्कूलों का एक जुलाई से बदलेगा समय। एक जुलाई से राज्य के स्कूलों की समय सारिणी बदली जाएगी। सरकारी स्कूलों में सुबह नौ बजे से दोपहर तीन बजे तक पठन पाठन होगा। वर्तमान में इन स्कूलों में सुबह सात बजे से एक बजे तक पढ़ाई हो रही है। वहीं निजी स्कूलों में शिक्षा के अधिकार के तहत समय में बदलाव किया जाएगा। गर्मी को देखते हुए ग्रीष्मावकाश के बाद इस महीने मौसम की वजह से लगातार स्कूलों की समय सारिणी में बदलाव होता रहा। अब मार्च दो हज़ार पच्चीस तक सुबह नौ बजे से एक बजे तक स्कूलों का संचालन किया जाएगा। कई निजी स्कूल पूर्व से ही सुबह आठ बजे से कक्षा का संचालन कर रहे हैं। रांची समेत आठ जिलों में भारी बारिश का अलर्ट। पश्चिमी सिंहभूम में बिजली गिरने से तीन बच्चे घायल। झारखंड में जून में चौवन दशमलव तीन मिलीमीटर बारिश। झारखंड में मानसून अब पूरी तरह से एक्टिव हो चुका है। आज राज्य के सभी जिलों में सुबह से ही बादल छाए हुए हैं, जबकि कई क्षेत्रों में रुक रुक कर बारिश हो रही है। मौसम विभाग ने अगले 24 घंटे के भीतर रांची समेत आठ जिलों में भारी बारिश का येलो अलर्ट जारी किया है। इन जिलों में रांची, पलामू, गढ़वा, चतरा, कोडरमा, लातेहार, गुमला और लोहरदगा शामिल हैं। उधर शनिवार को भी जामताड़ा, पलामू समेत कई जिलों में तेज बारिश हुई। पलामू में बारिश के दौरान पेड़ पर आकाशीय बिजली गिरने से आग लग गई। यह बारिश के बाद कई इलाकों में पानी भर गया। वहीं पश्चिमी सिंहभूम में ठनका गिरने से तीन बच्चे घायल हो गए। तीनों पुआल से बने घर में बैठे थे। झारखंड में जून में चौवन दशमलव तीन मिलीमीटर बारिश दर्ज की गई है। इधर मौसम विभाग ने कल राज्य के तेरह जिलों में बारिश की संभावना जताई है। इनमें पलामू, गढ़वा, चतरा, कोडरमा और लोहरदगा शामिल है। मौसम विभाग के मुताबिक यहां भारी बारिश की संभावना है।
इसके अलावा देवघर, धनबाद, दुमका, गिरिडीह, गोड्डा, जामताड़ा, पाकुड़ और साहेबगंज में भी बारिश हो सकती है। मौसम विभाग ने एक जुलाई को भी इन्हीं जिलों में बारिश का अनुमान लगाया है। वहीं रांची में चार जुलाई तक बारिश की संभावना है। मन की बात में बोले पीएम मोदी, सिद्धो कान्हू का बलिदान देशवासियों के लिए प्रेरणा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने रविवार को अपने मासिक रेडियो कार्यक्रम मन की बात में आज मनाए जा रहे हूल दिवस की चर्चा की और अंग्रेजों के खिलाफ संघर्ष में संथाल जनजाति के भाइयों सिद्धो कान्हू के बलिदान को याद किया। उन्होंने कहा, आज 30 जून का दिन बहुत महत्वपूर्ण है। हमारे आदिवासी भाई बहन इस दिन को हूल दिवस के रूप में मनाते हैं। यह दिन वीर सिद्धो कान्हू के अदम्य साहस से जुड़ा है, जिन्होंने विदेशी शासकों के अत्याचारों का डटकर विरोध किया था। यह 1855 में हुआ था, यानी अठारह में भारत के प्रथम स्वतंत्रता संग्राम से दो वर्ष पहले की बात है। तब झारखंड के संथाल परगना में हमारे आदिवासी भाई बहनों ने विदेशी शासकों के खिलाफ हथियार उठाए थे। पीएम ने कहा कि हमारे संथाली भाई बहनों पर अंग्रेजों ने बहुत सारे अत्याचार किए थे, उन पर कई तरह के प्रतिबंध भी लगा दिए थे। इस संघर्ष में अद्भुत वीरता दिखाते हुए वीर सिद्धो और कान्हू शहीद हो गए। उन्होंने कहा, झारखंड की भूमि के इन अमर सपूतों का बलिदान आज भी देशवासियों को प्रेरित करता है। इसके बाद कार्यक्रम में संथाली भाषा में दोनों भाइयों के बलिदान को समर्पित एक गीत का अंश सुनाया गया। कल से लागू हो जाएंगे नए क्रिमिनल लॉ, हत्यारों को 302 नहीं 101 और दुष्कर्मियों को धारा तिरसठ में मिलेगी सजा। देश भर में एक जुलाई से नए क्रिमिनल लॉ लागू हो जाएंगे। एक जुलाई से भारतीय न्याय संहिता बीएनएस, भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता बीएनएसएस और भारतीय साक्ष्य अधिनियम बीएसए लागू किए जाएंगे। नए क्रिमिनल लॉ में 33 ऐसे अपराध शामिल होंगे जिनमें जेल की सजा बढ़ाई गई है। 23 ऐसे अपराध हैं जिनमें अनिवार्य सजा शुरू की गई है और तिरासी अपराधों में जुर्माना बढ़ाया गया है। भारतीय दंड संहिता आईपीसी में 511 धाराएं थी, लेकिन भारतीय न्याय संहिता में धाराएं तीन सौ अंठावन रह गई हैं। आपराधिक कानून में बदलाव के साथ ही इसमें शामिल धाराओं का क्रम भी बदल जाएगा। नए क्रिमिनल लॉ लागू होने से हत्यारों को 302 नहीं 101 में सजा मिलेगी। इसी तरह कई ऐसे धारा हैं जिनकी पहचान बदल जाएगी। संथाल परगना में आदिवासियों की तेजी से घट रही संख्या, चंपई सरकार एसआईटी बनाकर कारणों की करे जांच, बाबूलाल मरांडी। भाजपा प्रदेश अध्यक्ष पूर्व मुख्यमंत्री बाबूलाल मरांडी का कहना है कि संथाल परगना में आदिवासियों की संख्या लगातार कम हो रही है, जबकि मुसलमानों की संख्या बढ़ती जा रही है। ऐसा क्यों हो रहा है? चंपई सोरेन की सरकार को एसआईटी बनाकर इसकी जांच करानी चाहिए। उन्होंने यह भी कहा कि आगामी विधानसभा चुनाव के लिए हम काफी मजबूत हैं। हम झारखंड मुक्ति मोर्चा को आटे दाल का भाव पता करवा देंगे। बाबूलाल मरांडी ने ये बातें दुमका में कही। भाजपा प्रदेश अध्यक्ष व पूर्व सीएम बाबूलाल मरांडी आज दुमका पहुंचे। यहाँ उन्होंने बड़ा बांध चौक स्थित सिद्धो कान्हू की प्रतिमा पर माल्यार्पण किया। इस मौके पर उनके साथ पूर्व मंत्री लुइस मरांडी समेत बड़ी संख्या में पार्टी कार्यकर्ता भी मौजूद थे।
प्रतिमा पर माल्यार्पण करने के बाद बाबूलाल मरांडी ने कहा कि सीधो कान्हू, चांद भैरव, फूलो व झानो के नेतृत्व में 1855 में ब्रिटिश हुकूमत के खिलाफ आंदोलन किया गया था। इस आंदोलन में हजारों लोगों ने अपनी जान कुर्बान की थी। उन्होंने अंग्रेजों को कड़ी टक्कर दी थी। इसी आंदोलन का नतीजा था कि संथाल परगना क्षेत्र अस्तित्व में आया। यह एसपीटी संथाल परगना काश्तकारी अधिनियम कानून लागू किया गया है। टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप जीतने पर टीम इंडिया को मिल रही शाबाशी, झारखंड के माननीयों ने भी दी बधाई। मुख्यमंत्री चंपई सोरेन ने भी टीम इंडिया को शानदार जीत के लिए शुभकामनाएं दी हैं। उन्होंने लिखा कि T twenty cricket world cup जीतने पर भारतीय क्रिकेट टीम को हार्दिक बधाई। पूर्व मुख्यमंत्री Hemant Soren ने भी टीम इंडिया को जीत के लिए बधाई दी है। उन्होंने सोशल मीडिया साइट एक्स पर लिखा, जिंदाबाद टीम इंडिया। केंद्रीय मंत्री अन्नपूर्णा देवी ने भी टीम इंडिया को वर्ल्ड कप जीतने पर बधाई दी है। उन्होंने सोशल मीडिया साइट एक्स पर लिखा कि सत्रह साल का इंतजार खत्म हुआ है, यह अद्भुत, अकल्पनीय और सर्वश्रेष्ठ है। उन्होंने टीम इंडिया को शाबाशी दी, कहा कि देश को आप लोगों पर नाज है। वर्ल्ड कप जीतकर 140 करोड़ भारतीयों का मस्तक गर्व से ऊंचा कर दिया है। खबरों में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें, जिससे आपको झारखंड की हर छोटी बड़ी खबर के अपडेट मिलते रहें। तो चलिए बढ़ते हैं खबरों की ओर। पाँच लाख के इनामी नक्सली से एनआईए कर रही पूछताछ। नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी पाँच लाख के इनामी नक्सली नेशनल भोक्ता से पूछताछ कर रही है। एनआईए की रांची ब्रांच ने नेशनल गंझू को 26 जून से रिमांड पर लिया है। एजेंसी इनामी नक्सली से 1 जुलाई तक पूछताछ करेगी। नेशनल गंझू लातेहार जिले के बरियातू थाना क्षेत्र झिरमत कोना गांव का रहने वाला है। गौरतलब है कि 30 मार्च 2024 को लातेहार पुलिस ने गारू थाना क्षेत्र के मिचैया जंगल से माओवादी नक्सली कमांडर नागेश्वर भोक्ता उर्फ नेशनल गंझू को गिरफ्तार कर जेल भेज दिया था। खूंटी में अनियंत्रित ट्रक पलटा, दबने से चालक की मौत। जिले के रनिया सोदे मुख्य मार्ग पर देर रात एक ट्रक अनियंत्रित होकर पलट गया। ट्रक के नीचे दबने से ट्रक चालक की मौत हो गई, जबकि खलासी गंभीर रूप से घायल हो गया है। ट्रक पलटने की आवाज सुनकर स्थानीय लोग और कुछ जनप्रतिनिधियों मदद के लिए पहुंचे। ट्रक चालक की पहचान बंगाल निवासी मनोज कुमार और खलासी की पहचान बांकुड़ा के बेलौद गांव निवासी साहेब दास के रूप में की गई। रनिया थाना प्रभारी विकास जायसवाल ने बताया कि मृत ट्रक चालक के परिजनों को सूचना दे दी गई है। मंत्री बसंत सोरेन ने सिद्धो कान्हू की प्रतिमा पर किया माल्यार्पण, Hemant Soren को बताया वर्तमान हुल नेता। झारखंड सरकार के पथ निर्माण मंत्री बसंत सोरेन का कहना है कि राज्य में जब भी विधानसभा चुनाव होंगे हम उसके लिए पूरी तरह से तैयार हैं। दुमका में हुल दिवस के अवसर पर सिद्धो कान्हू की प्रतिमा पर माल्यार्पण करने के बाद बसंत सोरेन ने यह बात कही। आज हुल दिवस के अवसर पर झारखंड सरकार के पथ निर्माण मंत्री सह स्थानीय विधायक बसंत सोरेन ने अपने कार्यकर्ताओं के साथ दुमका के बड़ा बांध चौक स्थित सिद्धो कान्हू की प्रतिमा पर माल्यार्पण किया और उनके चरणों में श्रद्धा सुमन अर्पित किए। इस अवसर पर बसंत सोरेन ने पूरे राज्य के लोगों को हुल दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं दी हैं। उन्होंने कहा कि इन वीर शहीदों ने देश के लिए अपने प्राणों की आहुति दे दी है। हम उन्हें याद कर रहे हैं और उनके बताए रास्ते पर चल रहे हैं। बसंत सोरेन ने कहा कि आज हुल क्रांति के हमारे वर्तमान नेता Hemant Soren हैं और वे अब लोगों के बीच हैं। उनकी आवाज़ पूरे झारखंड में गूंजेगी। जब मंत्री बसंत सोरेन से पूछा गया कि झारखंड में विधानसभा चुनाव क्या समय से पहले होने की संभावना है, तो उन्होंने साफ कहा कि जब भी चुनाव होंगे झारखंड मुक्ति मोर्चा उसके लिए तैयार है। चुनाव को लेकर जो रणनीति बनेगी उस पर कल से ही चर्चा होगी। उन्होंने पूरे विश्वास के साथ कहा कि आने वाला समय हमारे लिए काफ़ी बेहतर है। योजनाएं तैयार की जा रही हैं जिनका तेजी से धरातल पर क्रियान्वयन भी हो रहा है। एसएनएमएमसीएच में निजी एम्बुलेंस चालकों का जमावड़ा, रात में आने वाली महिला डॉक्टर और छात्राओं पर करते हैं भद्दे कमेंट। शहर के सबसे बड़े सरकारी अस्पताल एसएनएमएमसीएच कुव्यवस्था की भेंट चढ़ा हुआ है। मरीज छोड़िए, यहाँ के डॉक्टर भी परेशान हैं। कारण है अस्पताल परिसर में निजी एम्बुलेंस संचालकों मनमानी। निजी एम्बुलेंस चालकों ने अस्पताल प्रबंधन की परेशानी को बढ़ा दी है। सिर्फ कुव्यवस्था ही नहीं बल्कि एम्बुलेंस संचालन से जुड़े लोगों का रात में अस्पताल में जमावड़ा लगा रहता है। वे रात में आने जाने वाली महिला डॉक्टरों पर अभद्र टिप्पणी करते हैं। इसे लेकर अस्पताल प्रबंधन ने पुलिस से निजी एम्बुलेंस को अस्पताल परिसर से बाहर पार्क करने की मांग की है। बढ़ गई थी टेंशन, जन्मदिन के उपहार के लिए धन्यवाद। एमएस धोनी ने भारतीय टीम को कुछ इस अंदाज में दी बधाई। भारत ने ICC T twenty world cup जीत लिया है। भारतीय टीम को 2007 T twenty world cup champion बनाने वाले एमएस धोनी ने रोहित शर्मा के नेतृत्व वाली टीम इंडिया को खिताब जीतने पर शुभकामनाएं दी हैं। धोनी ने इंस्टाग्राम पर रोहित शर्मा की टीम को शुभकामनाएं देते हुए अपनी खुशी व्यक्त की है। माही ने कहा कि एक वक्त पर मेरी दिल की धड़कनें बढ़ गई थीं। आत्मविश्वास बनाए रखते हुए आपने जो कुछ भी किया उसके लिए बधाई। उसके साथ ही उन्होंने कहा कि जन्मदिन के अनमोल उपहार के लिए धन्यवाद। भारतीय टीम की जीत के लगभग दो घंटे बाद पहला टी ट्वेंटी विश्व कप जीतने वाले भारत के पूर्व कप्तान एम एस धोनी ने इंस्टाग्राम पर अपनी भावनाएं व्यक्त की। बोकारो, पाकुड़ और पलामू में नए डीडीसी बनाए गए। बोकारो, पाकुड़ और पलामू में नए उप विकास आयुक्त डीडीसी बनाए गए हैं। कार्मिक प्रशासनिक सुधार तथा राजभाषा विभाग ने शनिवार को इसकी अधिसूचना जारी कर दी है। तबादला किए गए सभी अधिकारी झारखंड प्रशासनिक सेवा के हैं। जुलाई में झारखंड को सीएम चंपई व पथ निर्माण मंत्री बसंत सोरेन देंगे 1500 करोड़ की सड़क भवन व सिंचाई परियोजना की सौगात। राज्य के मुख्यमंत्री चंपई सोरेन 2 जुलाई को झारखंड राज्यवासियों को 1500 करोड़ की योजनाओं की सौगात देंगे। इस अवसर पर जल संसाधन, पथ निर्माण विभाग व भवन निर्माण मंत्री बसंत सोरेन भी उपस्थित रहेंगे। झारखंड की उपराजधानी दुमका से योजनाओं का शिलान्यास उद्घाटन किया जाएगा। संथाल के सभी छह जिलों को इसका लाभ सबसे अधिक मिलेगा। कई महत्वपूर्ण सड़क पुलों, प्रखंड भवन सहित सिंचाई परियोजनाओं की सौगात दी जाएगी। इनमें कई नई योजनाएं भी दी जाएंगी। सीएम ने इस कार्यक्रम को देखते हुए तीनों विभाग की तैयारी कर रहे हैं। संबंधित जिला प्रशासन को भी इस संबंध में दिशा निर्देश दिया गया है। इस अवसर पर स्थानीय विधायक, सांसद सहित वरीय पदाधिकारी भी उपस्थित रहेंगे।
चतरा में अज्ञात कोल वाहन ने बाइक सवार को लिया चपेट में, दो युवकों की मौत। चतरा हजारीबाग मुख्य पथ स्थित सलीमपुर मोड़ के पास अज्ञात कोल वाहन ने बाइक सवार को अपनी चपेट में ले लिया। इस हादसे में दो युवकों की मौत हो गई। घटना शनिवार देर शाम की है। मृतकों की पहचान सदर थाना क्षेत्र के पकरिया गांव निवासी उपेंद्र भारती व असड़िया गांव निवासी रवि भुइया के रूप में की गई है। जानकारी के अनुसार दोनों शनिवार की देर शाम बाइक से चतरा की ओर आ रहे थे। इस दौरान अज्ञात को वाहन ने चपेट में ले लिया, जिससे दोनों की मौत घटनास्थल पर ही हो गई। बाइक सवार को चपेट में लेने के बाद वाहन फरार हो गया। राहगीरों ने इसकी जानकारी गिद्धौर थाना को दी। सूचना पाकर थाना प्रभारी अमित कुमार गुप्ता दलबल के साथ वहां पहुंचकर शव को कब्जे में ले लिया। साथ ही इसकी जानकारी मृतक के परिजनों को भी दी। रविवार की सुबह पुलिस शव को पोस्टमार्टम के लिए सदर अस्पताल चतरा भेज दिया। घटना की जानकारी पाकर परिजन गिद्धौर थाना पहुंचे। शव को देखकर रोने लगे। घटना से परिजनों का रो रो कर बुरा हाल है। मृत युवकों के परिजनों ने बाइक को चपेट में लेने वाले वाहन चालक की पहचान कर कार्रवाई करने की मांग की है। इस संबंध में थाना प्रभारी अमित कुमार गुप्ता ने कहा कि मृतक के परिजनों के आवेदन के आधार पर मामला दर्ज किया जा रहा है। मनरेगा कर्मी 2 जुलाई को वादा निभाओ रैली करेंगे। राज्य भर के 5000 से अधिक मनरेगा कर्मचारी 2 जुलाई को वादा निभाओ रैली कार्यक्रम करेंगे। मनरेगा कर्मचारी संघ के अध्यक्ष जॉन पीटर बागे ने बताया कि रैली मोहराबादी मैदान स्थित बापू वाटिका से जाकिर हुसैन पार्क राजभवन धरना स्थल तक निकाली जाएगी। धरना स्थल पर अपनी मांगों को लेकर प्रदर्शन किया जाएगा। इसी दिन आगामी आंदोलन की रणनीति भी तय होगी। अगर सरकार जल्द उनकी मांग पूरी नहीं करती है तो बड़ा आंदोलन भी किया जाएगा। संघ की ओर से मुख्य रूप से स्थायीकरण की मांग की जा रही है। मनरेगा कर्मचारी संघ ने इस संबंध में बैठक भी की, जिसमें मुख्य रूप से संजय प्रमाणिक, अनिरुद्ध पांडे, व्यास देव, निखिल तिवारी, मोहम्मद इम्तियाज, गुंजुन, सुमन गांगुली आदि उपस्थित थे। मरीज को बंधक बनाकर रखने के आरोपी जेनेटिक अस्पताल के डायरेक्टर समेत अन्य पर सदर थाना में मामला दर्ज। राजधानी रांची में मरीज को बंधक बनाकर रखने के आरोपी जेनेटिक अस्पताल के डायरेक्टर मनोज अग्रवाल समेत अन्य के खिलाफ रंगदारी मांगने, बंधक बनाने, गाली गलौज करने, जाति सूचक गाली देने सहित अन्य धाराओं में मामला दर्ज किया गया है। खूंटी निवासी मंगलू सिंह की शिकायत पर सदर थाना में प्राथमिकी दर्ज की गई है। दर्ज प्राथमिकी में बताया गया कि इनकी पत्नी सुनीता कुमारी को खूंटी सदर अस्पताल से रिम्स रेफर कर दिया गया था। रांची पहुंचने के बाद एक अज्ञात ऑटो वाला रिम्स में ही सही इलाज नहीं होने का हवाला देते हुए पत्नी को जेनेटिक अस्पताल ले आया, जहां ऑपरेशन करने की बात कही गई। जेनेटिक अस्पताल के तरफ से दवाई का खर्चा छोड़ एक लाख बीस हजार रुपए का खर्च बताया गया था। 28 मई को मैंने नब्बे हजार रुपए जमा किए थे। ऑपरेशन के बाद इकतीस मई को तीस हजार, तीन जून को पचास हजार जमा कराया। वहीं दवा के खर्च के रूप में चौंतीस हजार रुपए अलग से दिए। जब पत्नी व बच्चे को छोड़ने के लिए बोला तो जेनेटिक अस्पताल के राजा खान व डायरेक्टर मनोज अग्रवाल ने मुझे जबरदस्ती धमकी देते हुए रंगदारी के तौर पर एक लाख साठ हजार रुपए देने की बात कही। यह भी कहा कि जब पैसे मिलेंगे तभी पत्नी व बच्चा को छोड़ दिया जाएगा। झारखंड हाईकोर्ट ने बरियातू बूटी रोड स्थित जेनेटिक अस्पताल में बकाया बिल जमा नहीं करने पर नवजात की मां महिला मरीज को बंधक बनाए जाने को गंभीरता से लेते हुए जांच के आदेश दिए हैं। जस्टिस रंगन मुखोपाध्याय व जस्टिस दीपक रोशन की खंडपीठ ने स्वास्थ्य विभाग के प्रधान सचिव को जवाब देने का निर्देश दिया। साथ ही रांची के सिविल सर्जन को जेनेटिक अस्पताल की जांच करने का निर्देश दिया है। मामले की अगली सुनवाई 18 जुलाई को होगी। मानसून की हल्की बौछार से खूंटी शहर हुआ जलमग्न, डाक बंगला रोड पर बह रहा नाली का पानी। मानसून की हल्की फुहारों ने ही खूंटी शहर को जलमग्न कर दिया है। खूंटी में शनिवार को दोपहर ढाई बजे से शुरू हुई बारिश ने डाक बंगला रोड और भगत सिंह चौक को पूरी तरह जलमग्न कर दिया है। डाक बंगला रोड में नगर पंचायत ने सड़क के ऊपर नाली का निर्माण कराया है। सड़क के ऊपर नाले निर्माण होने से भगत सिंह चौक और डाक बंगला रोड में बारिश में जल जमाव होने लगा है। जल जमाव के कारण सड़क किनारे स्थित दुकानों में पानी भर गया। दुकानदार पानी निकालने में जुटे हैं। स्थानीय लोग कहते हैं कि अगर सड़क और नाली की समुचित व्यवस्था नहीं हुई तो इस साल पूरा मानसून जल जमाव में ही गुजरेगा। इसी सड़क से खूंटी विधायक नीलकंठ सिंह मुंडा समेत कई वीवीआईपी और वीआईपी अपने आवास आते जाते हैं। वीवीआईपी कहे जाने वाले खूंटी शहर के डाक बंगला रोड और सड़क किनारे नाली का निर्माण पिछले साल शुरू हुआ था और इस साल पूरा हुआ है। करीब डेढ़ करोड़ की लागत से बनी सड़क पर नाली का पानी बह रहा है, क्योंकि नाली सड़क के ऊपर बना है। एचईसी पहुंची सीबीआई, छह घंटे तक फाइलें खंगाली। एचईसी में common engineering facility centre CEFC खोलने में हुई गड़बड़ी की जांच के सिलसिले में शनिवार को दिल्ली में सीबीआई की टीम एचईसी मुख्यालय पहुंची और सेंटर से जुड़े कागजात की जांच की। टीम करीब छह घंटे तक मुख्यालय में रही और अपने साथ कुछ दस्तावेज भी ले गई थी। टीम ने एचईसी के पूर्व सीएमडी अभिजीत घोष के रांची स्थित आवास पर जाकर भी उनसे पूछताछ की है। सीईएफसी अभिजीत घोष के कार्यकाल में ही खुला था और इसे खोलने के नाम पर करीब 24 करोड़ की गड़बड़ी की गई है। यह मामला वर्ष 2017 का है और सीबीआई इसकी जांच कर रही है। जानकारी के अनुसार सीबीआई की टीम ने एचईसी मुख्यालय में अधिकारियों से संबंधित दस्तावेज मांगे और पूर्व सीएमडी और दिल्ली कार्यालय में उस दौरान पदस्थापित एक अधिकारी को भी जानकारी थी। जून 2023 में भी सीबीआई की विशेष टीम एचईसी मुख्यालय आई थी। उस दौरान भी मुख्यालय में पदस्थापित कई अफसरों से सीबीआई ने पूछताछ की थी। तत्कालीन सीएमडी अभिजीत घोष के कार्यकाल में हुई राशि, जमीन आवंटन आदि से संबंधित फाइलें ली गई थी।
गिरिडीह के व्यवसायियों को आ रहा है रंगदारी का कॉल, पुलिस, सीबीआई और क्राइम ब्रांच के नाम पर की जा रही है वसूली। हेलो, धंधा करना है तो साहब को पैसा देना होगा, नहीं तो काम बंद कर दो। कुछ इसी अंदाज में गिरिडीह के कई व्यवसायियों को धमकी भरा फोन आया है। धमकी देने वाला खुद को कभी central bureau of intelligence CBI, कभी स्पेशल क्राइम ब्रांच का आदमी तो कभी एसडीपीओ का खासम खास बता रहा है। धमकी से परेशान व्यवसायियों ने गिरिडीह के एसपी दीपक कुमार शर्मा से गुहार लगाई है। गुहार लगाने वाले आधा दर्जन व्यवसायी एसपी से मिले भी हैं। पूरी कहानी विस्तार से बताई है। वहीं लिखित आवेदन भी दिया है। आवेदन में गिरिडीह शहर के रहने वाले आत्मानंद को आरोपी बनाया गया है। मामले की गंभीरता को देखते हुए गिरिडीह के एसपी दीपक शर्मा ने तुरंत ही कार्रवाई का निर्देश दिया। इसके बाद प्रशिक्षु डीएसपी कैलाश महतो ने मामले की जांच शुरू की। आत्मानंद को पुलिस ने हिरासत में लेते हुए पूछताछ की है। अभी तक पूछताछ के दौरान कई तरह के चैट और मोबाइल नंबर भी पुलिस को मिले हैं। इधर बताया जाता है कि आत्मानंद नामक शख्स पहले भी सुर्खियों में रहा है। एसपी दीपक कुमार शर्मा ने कहा कि पुलिस के नाम पर वसूली के आरोपों को काफी गंभीरता से लेते हुए आरोपी आत्मानंद से पूछताछ की गई है। पूरे मामले की जांच की जा रही है। बर्मा माइंस में टाटा स्टील के टूट रहे क्वार्टर के मलबे में दो युवक दबे। जमशेदपुर के बर्मा माइंस थाना अंतर्गत लिंडसे कंपनी के समीप टाटा स्टील के घरों को तोड़ा जा रहा है। यहां रविवार तड़के एक मकान का मलबा गिरने से उसमें दो युवकों के दबने की सूचना मिल रही है। वैसे स्थानीय लोगों का कहना है कि एक युवक बच गया है, जबकि एक अभी भी मलबे के भीतर दबा हुआ है। बताया जा रहा है कि दोनों युवक मलबों के ढेर से कबाड़ चुनने के लिए वहां गए थे, तभी आधा तोड़ा गया मकान का मलबा भरभरा कर गिर गया, जिससे दो युवक उसमें दब गए। एक युवक का नाम डोमन सिंह है। एक को इलाज के लिए एमजीएम ले जाया गया है। सूचना मिलते ही बर्मा माइंस थाना पुलिस मौके पर पहुंची और स्थानीय लोगों के सहयोग से रेस्क्यू ऑपरेशन में जुट गई है।
झारखंड की और खबरों के लिए बने रहिए हमारे साथ हमारे चैनल news jharkhand पर। चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ बेल आइकन को प्रेस करें। नमस्कार।